हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। कैसे हो आप सब? आप सभी का मेरे चैनल में स्वागत है। आज मैं आप लोगों के लिए थायराइड का कुछ योगा लेके आई हूँ कि थायराइड में किस तरह से हम लोग योगा करके अपने शरीर को स्वस्थ रख सकते हैं और अपने थायराइड ग्रंथि होता है उसको कंट्रोल कर सकते हैं, हमारे हार्मोन जो इम्बैलेंस हो जाता है उनको बैलेंस कर सकते हैं। तो इसके लिए कुछ योगा मैं लाई हूँ बहुत सिंपल तरीके से। तो चलिए मैं आप लोगों को करके दिखाती हूँ। और उससे पहले एक और बात, अगर एक्वा प्रेशर पॉइंट का जो बात है कि थायराइड का एक्वा प्रेशर पॉइंट कहाँ होता है या फिर किसी भी बीमारी का एक्वा प्रेशर पॉइंट के बारे में अगर आप लोगों को जानना है तो आप लोग मुझे कमेंट कीजिएगा, मैं ज़रूर बताऊंगी। क्योंकि हमारे शरीर में हर एक बीमारी के लिए हर एक एक्वा प्रेशर पॉइंट होता है जिसका दबाव देने से हमारी उस बीमारी पर असर होता है और हम स्वस्थ होते हैं। और इस तरह से आप खुद ही भी अपना उपचार कर सकते हैं। तो आपको थायराइड हो, बीपी की प्रॉब्लम हो, हार्ट की प्रॉब्लम हो, किसी भी तरह का प्रॉब्लम हो तो आप उसके लिए मुझे कमेंट कर सकते हैं कि मैं एक्वा प्रेशर पॉइंट के बारे में आप लोगों को अच्छे से जानकारी दूंगी। तो चलिए हम लोग आज का थायराइड के अपना योगा स्टार्ट करते हैं।
सीधा बैठ जाना है और अपने गले को आपको नीचे झुकाना है, बिल्कुल आराम आराम से अपने गर्दन में लाके अपनी ठुड्डी को आपको सटाना है और जितना हो सके उतना आपको करना है, बिल्कुल आराम से करना है। जितना आप नीचे अपने सिर को झुका सकते हो उतना झुकाइए। फिर धीरे धीरे आराम आराम से आपको ऊपर की ओर अपने सिर को करना है। जितना आप ऊपर ले जा सकते हो उतना पीछे की ओर लेके जाए, लेकिन अपने कंधों को ना झुकाएं, सिर्फ आपको सर झुकेंगे बस। तो इसी तरह से आप दो बार कम से कम इसे करें। एक बार फिर से आप अपने गर्दन के पास सटाएं अपने ठुड्डी को, फिर आप पीछे की ओर लेके जाएं और बिल्कुल आराम आराम से अब आप अपने फेस को साइड में, अपने कंधे के साइड में लेके जाएं। जितना हो सके आप अपने फेस को पीछे की ओर घुमाएं, फिर आप सीधा आ जाएं। फिर इस साइड भी आपको उसी तरह करना है, बिल्कुल आराम से कंधे के पास अपने सिर को लेके जाएं, फिर सीधा हो जाएं। अब हम सर्कल में आपको एक बार बनाना है, तो इस तरह से आपको गोल धीरे से आराम से, बिल्कुल आराम से आपको गोल सा घुमाना है अपने सिर को। फिर दूसरे साइड से भी आपको बिल्कुल आराम से अपने सिर को घुमाना है, फिर आराम से आपको रिलैक्स हो जाना है। तो ऐसा आप पहला बार जब करेंगे तो आप एक ही बार करें। अब हम दूसरा अपना योगा स्टार्ट करेंगे। उसके लिए आपको सीधा मतलब बैठ के इस तरह से पैर के मोड़ना है और अब इस तरह आपको झुकना है, झुकने का कोशिश करना है। अगर आपको इस तरह से ना हो, आप अपने कमर पे हाथ रख के पीछे की ओर अपने सिर को ले जाए। और अगर आपको हो सके तो आप अपने जैसे इस तरह सपोर्ट लें अपने कमर का और पीछे झुकने की कोशिश करें। लेकिन अगर आपका वजन बहुत ज़्यादा है तो आप क्या करें, पहले कमर पे ही हाथ रख के प्रैक्टिस करें कि झुकने का इस तरीके से, ताकि आपको एक सपोर्ट मिलेगा और आप जितना जा सकते पीछे उतना ही जाएं। और बाद में जब आपको करते करते इसकी अच्छी प्रैक्टिस हो जाए तो आप अपने हाथों से दोनों पैरों को छूने की कोशिश करें। इस तरह से आप अपने हाथों से अपने एड़ियों को पकड़ें और इस तरह से कुछ देर रहिए। आपके थायराइड ग्रंथि के लिए बहुत ही अच्छा योगा है। इससे आपके गले पे बहुत ही अच्छा सा एक जोड़ पड़ता है जो थायराइड ग्रंथि के लिए होता है, और वो उससे आपका थायराइड बहुत ही आराम से नॉर्मल रहेगा।
तो और आपका हार्मोन बैलेंस रहेगा, जो इन बैलेंस हो जाता है तो इस तरह से आपको रहना है। फिर हमारा तीसरा योगा में आपको क्या करना है, इस तरह से सीधा लेटना है, दोनों पैरों को उठाना है, घुटने के पास से मोड़ना और हाथों से अपने पैरों को थोड़ा टामते हुए अपने सिर को ऊपर की ओर उठाना है। तो ये भी थायराइड के लिए बहुत ही अच्छा योगा है। तो अपने गर्दन को पीछे की ओर लेके जाए और जितना हो उतना ही करें, फिर आराम से आप रिलैक्स हो जाएं। किसी भी एक्सरसाइज को ज़बरदस्ती ना करें या दो से तीन बार आप करें शुरू में। जब आपको आदत हो जाए तो आप एक स्टेप को चार पाँच बार कर ले। तो फिर अब आपको इस तरह से करना है। नेक्स्ट योगा जो है तो ये भुजंग आसन भी इसे बोलते हैं। तो इस तरह से आपको अपने हाथों से गर्दन को पीछे की ओर लेके जाना है। सिर को जितना आप आसमान की तरफ उठा सकते हैं उतना आपको उठाना है और आराम से फिर रिलैक्स होके नीचे आ जाना है। तो ऐसा भी आप पाँच से दस बार कर सकते हैं। ये भी थायराइड के लिए बहुत अच्छा है। अब आपको क्या करना है, सीधा लेटना है और अपने पैरों को इस तरह से आपको बिल्कुल सीधा रखना है। जैसे हम सर्वांग आसन करते हैं, लेकिन जो लोग सर्वांग आसन नहीं कर सकते वो अपने पैरों को सिर्फ इस तरीके से भी सीधा रख सकते हैं। और आप चाहो तो दीवार का सपोर्ट लेकर आप इस तरीके से लेट सकते हो। मैंने अपने पहले के एक्सरसाइज में बता रखा है, जो सिंपल टू एक्सरसाइज है, जिसमें मैंने आप लोगों को इस तरह से लेटने के लिए बताया था कि आप लेटो और आपको देखिएगा कितना अच्छा फ़र्क पड़ता है आपके पेट पे। ये आपके पेट के लिए भी बहुत ही अच्छा है, आपका डाइजेशन इससे अच्छा रहता है, आपका पेट कम होता है, आपके थायराइड के लिए बहुत अच्छा होता है। तो इस तरह से सिर्फ आपको लेटना है। अब हम करेंगे सर्वांगासन। तो उसके लिए अपने पैरों को आपको सीधा लेके इस तरह से उठाना है धीरे धीरे। ये भी थायराइड के लिए बहुत ही अच्छा योगा है। और सर्वांगासन और हलासन का मैंने पहले भी वीडियो बना रखा है, आप अगर चाहो तो अलग से जाके मेरा देख सकते हो, जो मैंने बहुत सिंपल तरीके से बताया है और आप अपने बेड पे ही आप लोगों कर सकते हो। तो इस तरह से हलासन के बाद आपको ये हलासन की स्थिति में आना है सर्वांगासन के बाद। तो अपने पैरों को धीरे धीरे ज़मीन से टच करने की कोशिश करें। जब हम सर्वांगासन करेंगे फिर उसी स्थिति में आपको धीरे धीरे अपने पैरों को हलासन में लेके आना है। तो इस तरह से करने के बाद आपको आराम से सीधा होके लेट जाना। और जब भी आप हलासन या सर्वांगासन करें तो कुछ देर आपको रिलैक्स ज़रूर करना है। अगर आप एक से दो मिनट इसे कर सकते हैं और ये बहुत ही अच्छा रहता है। लेकिन जब आप शुरू में इसका प्रैक्टिस करेंगे तो आप अपने बेड पे ही करें, जो मैंने पहले एक्सरसाइज बताया वो देख के आप कर सकते हैं।
तो आप लोगों को मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक कीजिएगा और अगर आप मेरे चैनल पर न्यू है तो like subscribe और शेयर कीजिएगा। Okay bye, thank you.